नमस्कार, मैं हूं सीमा, आप News4Nation देख रहे हैं। युवा राजद के प्रदेश अध्यक्ष qari sohaib MLC चुने जाने के बाद पहली बार patna से मुजफ्फरपुर पहुंचे, जहां उनके समर्थकों ने जोरदार स्वागत किया। qari sohaib अपने पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ सड़क पर लोगों का अभिवादन स्वीकार करते नजर आए। जब वो patna से निकले थे तो हाजीपुर में युवा राजद के कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। उसके बाद जब उनका काफिला मुजफ्फरपुर पहुंचा तो जो स्थानीय नेता हैं या युवा राजद से जुड़े हुए लोग हैं और वो खड़े थे और qari sohaib का स्वागत करते हुए उनके गले में माला डाला और तेज प्रताप यादव, तेजस्वी यादव, लालू यादव के नारे लगाए। इस दौरान qari sohaib ने सभी लोगों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि आज मैं एमएलसी बना हूं तो ये सिर्फ युवा राजद कार्यकर्ताओं की देन है। इन्हीं की मेहनत के बलबूते जो पार्टी के आला लीडर हैं उन्होंने मुझे एमएलसी बना करके विधान परिषद भेजने का फैसला किया। तो ये जो हमारी खुशी है कार्यकर्ताओं की वजह से खुशी है और हर कार्यकर्ता अपने आप को एमएलसी समझे। उन्होंने लोगों का शुक्रिया अदा करते हुए, पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उनका शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि आज मैं किस तरह से आप सबको धन्यवाद दूं, इसलिए कि शुरू से ही जब से मुझे युवा राजद की जिम्मेदारी मिली उस वक्त से ही आपने हमारा साथ दिया, पार्टी के लिए हमेशा खड़े रहे। सरकार के खिलाफ जो भी आंदोलन हुआ उसमें युवा राजद के जो कार्यकर्ता है वो लगातार डटे रहे और पुलिस की जो कार्रवाई थी या सरकार की तरफ से अगर किसी तरह की कार्रवाई की जाती थी उसके बावजूद वो सड़कों पर डटे हुए थे। आप विजुअल के माध्यम से देखें किस तरह से जो नवनिर्वाचित एमएलसी हैं qari sohaib, उनका काफिला बढ़ रहा है और गाड़ियों की लंबी लाइन है, काफ़ी जाम है। मुजफ्फरपुर शहर में जब वो पहुंचे तो उन्हें अपने आवास तक जाने में लगभग तीन से चार घंटे का वक्त लग गया। वो आज patna से एमएलसी चुने जाने के बाद पहली बार मुजफ्फरपुर जा रहे थे। मुजफ्फरपुर में ही वो रहते हैं। वहाँ जब वो एमएलसी के नाम की घोषणा हुई थी तो उस वक्त उनके नाम पर मोहर लगाई गई थी, तो उनका जो सारा रेसिडेंस जो आवासीय पता है वो मुजफ्फरपुर का था और वहाँ जो लोग बहुत खुश थे, मुबारकबाद दे रहे थे। और जो निर्वाचन की प्रक्रिया थी उसके बाद पर्चा दाखिल करने के बाद स्क्रूटनी हुई और फिर जब कल उन्हें सर्टिफिकेट दे दिया गया तो वो देर शाम लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए पहुंचे, तेजस्वी यादव से मुलाकात की और आशीर्वाद देने के बाद आज वो मुजफ्फरपुर के लिए निकले थे, जहां हाजीपुर में भी युवा राजद कार्यकर्ताओं ने उनका भव्य स्वागत किया। और जब वो मुजफ्फरपुर पहुंचे तो ये काफिला और लंबा हो गया और सारे जो उनके चाहने वाले लोग हैं, उनके जो कार्यकर्ता है, युवा राजद के जो लोग हैं, वो qari sohaib जिंदाबाद और लालू प्रसाद यादव जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। और इस दौरान उन्होंने सबका शुक्रिया अदा किया। खुली जीप में अपने कुछ समर्थकों के साथ वो पूरे शहर का भ्रमण कर रहे थे और इस दौरान जो पार्टी के लोग हैं, वो युवा राजद के जो लोग हैं, वो उनके साथ साथ चल रहे थे और qari sohaib जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। और qari sohaib ने साहब ये कहा कि आज मैं जो कुछ भी हूँ वो कार्यकर्ताओं की बदौलत हूँ, इनकी मेहनत का नतीजा है कि आज मैं विधान परिषद पहुँचा हूँ और वहाँ भी जाने के बाद जो समस्या है, लोगों की जो परेशानियाँ हैं, उसको लेकर के आवाज़ हमेशा उठाता रहूँगा। लगातार अपडेट के लिए आप जुड़े रहें हमारे साथ। नमस्कार।